हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम सुभाग कुमार सिंग है आप लोग को पीछला वीडियो अच्छा लागा होगा जिसका टॉपिक था वेरियेबल्स और अड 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 इन्टिफार्स इन पाइथन तो बिफोर मुविंग फॉरवर्ड प्लीज क्लिक दा बेल इकन और सब्सक्राइब आवर चैनल इलेक्ट्रोफोर यू इलेक्ट्रोफोर यू तो गेट नोटिफिकेशन पर आवर लेटिस्ट अपडेट तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं पाइथन डेटा टाइप सिंपाइथन डेटा टाइप कंवर्जन्स इंपाइथन तो इस आप टॉपिक वे रेट टुडेए ओके तो आज का पहला टॉपिक है यू पाइथन तो कीवर्ड क्या होता है? प्री डिफाइन वर्ड और रिजब वर्ड मतलब कि कुछ ऐसे इंटर्प्रेटर को पहले से पता है, उसे हम लोग कहेंगे कीवर्ड ज के वर्ड के वर्ड कैंड बी यूज्ट एज वर्ड इर्मीनिग इस ऑल्रेडी डिवर्ड तो कीवर्ड एज वर्यवर्ड नेम यूज नहीं होता है, ओके तो दियर राथ थर्टी थरी किवर्ड पाइथन में ओके हम लोग देखने वाले हैं how to see the keyword of list of keyword कैसे देखें तो अपने python इसल में new file में जाकर यह code लिखेगा import keyword print keyword dot k kw list यह लिखेंगे तो जितना 33 keywords है वो आपके python से ले आ जाएगा run कराने के बाद okay अब हम लोग देखने जा रहे है list of keywords तो यह सब list of keywords है python में तो कुछ notice करने वाली बात है वो मैं बताता हूं आप लोगो जिसे कि यह true है यह false और none यह तीनों का पहला word capital है और बाकी कोई भी keyword का पहला word capital नहीं है सब small है यह तीनों का पहला word capital है नन जो है यह दूसरे language में नल सुनेंगों वही वही काम करता है नन इस language में और बाकी language की तरह इसमें भी if else wild for और और अलिफ अलिफ जो c language में else if होता है वही अलिफ है इसमें तो notice करने वाली बात है कि इसमें switch statement और dual concept नहीं मिलेगा और operators है और and not तो यह सब operators भी मिलेंगे इस language में और एक add यह जो add है यह python 2 में नहीं था python 3 में यह keyword introduced किया गया है तो यह भी difference था कि python 2 पासर python 3 में कि add keyword python 2 में इंटर्ड्यू कोई बागी सब keyword थे python 3 में एक नया keyword introduced किया गया है add keyword बस और यह इसी तरह बस यह है 33 keywords है आप देख लिए कौन-कौन से keywords है आप इसले कोई language पढ़े होंगे C, C, C++, Java कोई भी language में कौन-कौन keyword इसमें नहीं है और कौन keyword इस language का उसमें नहीं है देख लिए आप ठीक है तो देजान दर list of keywords in python हमारा second topic है data types in python तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि nature of data किस-किस पर depend करता है तो पहला है memory जैसे कि data in type का है तो इससे पता चल जाएगा कि data memory में कितना जगा लेगा दूसरा representation वो data in type का है वो memory में कैसे represent हो ऑपरेशन जैसे data in type का है तो उस data से हम किस-किस तरह के operation perform कर सकते हैं ठीक है तो दी ज्यादा nature of data different करता है यह सब पर अब हम लोग दूसरा topic देखते हैं ठीक है यह छे data types है python में अब इसको हम लोग एक एक करकर पड़ते हैं ठीक है तो दिखने वाले हैं पहला data type real that is numbers, the number में पहला इंड ,utral integer value जो होता है 35 23-4 ओके फ्लोट वैल्यू यानि रियल रियल वैल्यू तो 2.0 पॉइंट वाला वैल्यू फ्लोट वैल्यू होता है कॉंप्लेक्स वैल्यू जिसमें 3 प्लस 4 जे इसमें जे इमेजनारी है और 3 ये रियल पार्ट है अब देखते हैं तो अब दूसरा पढ़ने वाने डेटा टाइप इस्ट्रींग जिसको रिप्रेजेंट करते हैं एस्टी आर से ठीक है इसुआ होता है अब करेंटर कर राप करते हैं यानि कि द कारते हैं यानि की दोलों तरफ सिंगल डबल कोड़ लगाते तो थी टाइप ऑफ रैपिंग करते हैं स्ट्रिंग में तो पहला है कि पहला है रापिंग वी सिंगल कोर्स देख लिए रापिंग वी डबल कोर्स और तीसरा है आइधर सिंगल कोर्स और डबल कोर्स इस तरह तो यह तिलो में से को भी रापिंग यूज कर सकते हैं आप स्ट् तो आप अम लोग तीसरा डेटा टाइप देखने वाले हैं लिस्ट डेटा टाइप यह सब हम लोग पढ़ने पढ़ेंगे यह वह लोग वाइल डूप तक कम्प्लीट हो जाएगा फिर लूप के बाद हम लिस्ट पढ़ेंगे तो यह सब अच्छे से समझाएंगे आप लोग लिस्ट कंटेण सरी तो रही है यह लेकिटा लेट गर होता है बरांकेट से और के फिल तो चौथा को टाहिब है टवल हम लोग टाइप कहें था टाइपने अटमलगे और न शुक्ले में थ्यक्ति मेचट यह वी डैअल्यू मोंश्ट यह गे लिश्ट थे खेल में सबिक्स सब पढ़ेंगे लोग कंप्लीट होने के बाद पुरा लिस्ट टपल डिक्सनरी सेट यह सब सब इंटर कनेक्टेट है एक दूसरे सेट तो टपल इस डिफाइंट यूजिंग पैरेंथेसिस यह पैरेंथेसिस से डिफाइंट होता है अब हमनों चौथा हम लोग हो गया टपल और दुझते हैं तो पांच वा डेटर टाएंट है सेट एस सेट इसेट पांटेट शिरीज और गयू सब्रेक्टे बाइच बाइट यूजिंग कर लीडिक हो सेट को डिफाइंट करते हैं करली अब लोग चट्ता देखने वाले हैं ओक है अब अब लोग कर छट्टा डेट तो दी जाता है डेटा टाइप इन पाइफन आज का अपना अपना पाइफन से खोल लीजेगा उसमें टाइप कीजिएगा कुछ दे डारेक्ट ऐसे लिखा जाता है पाइधन से डारेक्ट यह स्ट्रिंग टाइप करें कि डबल लगा हुगा है ताइप भी देखना होगा तो आइसे लिख लिएगा डाइप अब्सक्राइब ले लेते हैं तो अब यह दोनों को एड कराना होगा एड करना है तो जोजे एक्स प्लस वाई तो इसका ओड पूट आएगा इला इसलिए आएगा क्योंकि एकस्टींग टाइब क्या है और जोड़ों को आड नहीं करा सकते तो हम लोगो को करना होगा इंट में तो इंट में करने के लिए हम लोग यूज करते हैं इंट फंक्शन यह यह फंक्शन है हम बताते हैं कौन-कौन सा फंक्शन होता है लेटाटाइट में ठीक है तो अब यही चीज को हम लोग इंट में अईसे लिखेंगे इंट एक्स प्लस वाई तो एक्स स्ट्रिंग था इसको हम लोग इंट में करा लिए ठीक है इंट फंक्शन का यूज करके जिसका आएगा यह अपने पाइटाट में आप देख ली जगा तो अब हम लोग देखते हैं टाइप अब करने के लिए तो जैसे कि यह पांच है हम लोग में ज्यादा यूज होता है यह सब कर इसलिए यह सब लिख दिया हैं आप लोगो तो इंट यह दे की फ्लोट श्रिंग कॉंप्ले यह दे टाइप को इन्ट मेंट कराने के लिए आंहों लोग इन फंक्शन यूज करते हैं हाश टैक रिर्लीं नो इल्ट करता है तो घृंट फ्लोट इन टाइप को इस फ्लूट तो यह रिटर्न करता है यूनिकोड तो पाइफन में यूनिकोड यूज होता है पाइफन 3 में यूनिकोड यूज होता है ठीक है यूज होता है यूज हम लोग दूसरा डेटाइप को अबर कराना है तो यूज करेंगे तो आवर लास्ट टॉपिक इस टॉप्रिटेट्ट यूज होता है तो आज के lecture में हम लोग देख लिए Keywords in Python, Data Types in Python, Data Type Conversion Function तो अब next class में हम लोग देखेंगे Input and Output Statement in Python, ओके तो हम लोग इस channel का नाम है Electro4U और आज के class का notes चाहिए तो आपको link हम लोग का website का मिल जाएगा Electro4U.in डिस्क्रिप्शन में और इप एनी problem प्लीज कमेंट बिलोव थैंक यू